दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है sushil modi और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल modi infotech. दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो Paynearby ने रिटेलर के लिए एक नया सर्विस लेके आए हैं जिसके माध्यम से आप LIC किस्त का भुगतान कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको एक LIC की प्रीमियम या किस्त जमा करके बताएंगे और क्या इस पे आपको कमीशन है और ओवरऑल आपको किस प्रकार से aeps बिजनेस में फ़ायदा हो सकता है इस फीचर के कारण, इसलिए आप ये वीडियो पूरा देखिएगा। चैनल पर यदि आप पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेके आता हूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको पहुंच जाए और वो वीडियो आप देख पाएँ। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो आप इसको लाइक और शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। दोस्तों होता ये है कि आप लोग जो aeps का काम कर रहे हैं तो आपके पास बहुत सारे प्रकार के अलग-अलग कस्टमर आते हैं। हो सकता है कोई फ़ोटोकॉपी कराने आता होगा, कोई बिजली बिल जमा करने आता होगा, कोई रिचार्ज कराने के लिए आता होगा, कोई मनी ट्रांसफ़र करने के लिए, कोई aeps के लिए आता होगा। आज के दौर में जब आपका बहुत सारा बिजनेस aeps से ही डिपेंड होता है तो आप इस पैसे को मूव टू बैंक करते हैं। आपको बैंक तक जाना पड़ता है, मूव टू बैंक का भी चार्ज लगता है, बैंक आने जाने का चार्ज भी लगा आपको, जो पेट्रोल आपने खर्च किया, समय किया। तो ऐसे कई ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हो जिनसे कि आप वो जो वॉलेट का पैसा है उसको मूव टू बैंक ना करना पड़े और बदले में आपको अपने के ग्राहक से कैश मिल जाए। इसके दो बेनिफिट आपको यहाँ पर होंगे। पहला बेनिफिट तो आपको ये होगा कि आपके पास कस्टमर का बेस बढ़ेगा। आपके पास जो कस्टमर अभी हो सकता था केवल मोबाइल रिचार्ज, aeps या मनी ट्रांसफ़र कराने के लिए आ रहा था, अब वो आपके पास LIC की किस्त जमा करने के लिए आएगा। LIC की किस्त जमा करने पर आपको 0.20 का कमीशन भी मिलेगा। अगर हज़ार रुपये की किस्त है तो आपको दो रुपये मिलेगा, यदि दस हज़ार रुपये की किस्त है तो आपको बीस रुपये मिलेगा। और यदि मान लीजिए दिन भर में आपने अलग-अलग कस्टमर का, एक से ज़्यादा कस्टमर का एक लाख रुपए का प्रीमियम भी जमा कर दिया तो दो सौ रुपये आप अतिरिक्त यहाँ पे कमा सकते हैं। अब आप ये सोचिए कि यदि आपका एक लाख रुपए का aeps का बिजनेस है, आप उससे जो भी कमीशन कमा रहे हैं वो तो आपका है ही, और एक लाख रुपए की अगर आपने प्रीमियम भी जमा कर दी तो दो सौ रुपये आप अतिरिक्त पर डे कमा रहे हैं, महीने का यहाँ पर आप छः हज़ार रुपये भी कमा सकते हैं। यदि हम इसको आधा कर दें कि पचास हज़ार रुपये दिन की भी आप LIC किस्त जमा कर रहे हैं तो भी आप तीन हज़ार रुपये आसानी से मंथ का एक्स्ट्रा अर्निंग कर सकते हैं। आप कस्टमर का भी पैसा जमा कर सकते हैं या फिर किसी LIC एजेंट से कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि वो आपको बल्क में किस्तें दे देगा और उसका भी फ़ायदा ये होगा कि उसको LIC के ऑफिस में नहीं जाना पड़ेगा, आपके पास ही उसकी किस्तें जमा हो जाएगी।
और क्या बेनिफिट होंगे, आपको जो बैंक में जाना पड़ रहा था कैश निकालने के लिए, वो कैश आपको कस्टमर दे देगा या LIC का एजेंट आपको दे देगा, आपको मूव टू बैंक नहीं करना पड़ेगा। मूव टू बैंक नहीं करना पड़ेगा तो मूव टू बैंक के चार्ज से बचेंगे, बैंक आने जाने वाले टाइम जो लग रहा है उससे आप बच जाओगे, आपको जो पेट्रोल लग रहा है बैंक जाने का उससे आप बच जाएंगे। और सबसे बड़ी बात कि जिन लोगों का ज़्यादा कैश निकलने से बैंक से टीडीएस लगने लगता है, अब वो भी नहीं लगेगा। तो ये बहुत ही यूज़फुल ऑप्शन है और आसानी से आप जितना मैंने ये कैलकुलेशन बताया है इतना तो आप कमा ही सकते हैं अगर आपका अच्छा aeps का काउंटर है, और ज़्यादा यदि आपके पास LIC एजेंट या कस्टमर आते हैं तो आप इससे ज़्यादा भी कमा सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे मैं आपको बता देता हूँ कि किस प्रकार से आपको LIC किस्त का भुगतान करना है, कैसे आप रिपोर्ट देखेंगे, कैसे आप उसमें ये चेक कर पाएंगे कि आपको कितना कमीशन मिला हुआ है। तो दोस्तों, आपको LIC का भुगतान करने के लिए आपका जो Paynearby का रिटेलर ऐप है वो लॉगिन कर लेना है। और लॉगिन कर देने के बाद जब आप इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है जो कि पहले भी दिखाई दे रहा था LIC का, लेकिन ये लाइव नहीं था, अब ये जाके लाइव हो चुका है। इस पर आपको क्लिक करना है। बहुत ही सरल मेथड यहाँ पे दी है। यहाँ पर आपको कस्टमर का मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर कोई भी डाल सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो मोबाइल नंबर है उसका LIC की पॉलिसी से लिंक होना ज़रूरी नहीं है। तो मैं यहाँ पर एक मोबाइल नंबर टाइप करता हूँ और इसके बाद एक पॉलिसी है जो कि हमको भुगतान करना है, वो मैं यहाँ पर ले रहा हूँ। पॉलिसी नंबर आपको दो बार यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा। अगेन आप इसको टाइप करिए, यहाँ पर एक बार मिला लीजिएगा और उसके बाद आप इसको व्यू बिल पर क्लिक करिए। जो LIC पॉलिसी का अमाउंट है वो सात सौ तिरासी रुपये, हालांकि लेट हो चुके हैं तो इसमें लगभग आठ सौ रुपये लगना है। और देखिए वही बिल लगभग यहाँ पर ये दिखा रहा है। और यहाँ पर बताना तो नहीं चाहिए लेकिन आपको कंफर्म हो जाए इसलिए मैं बता रहा हूँ, जो पॉलिसी होल्डर हैं वो शालिनी चौरसिया नाम से हैं। तो आप देखिए कस्टमर नेम यहाँ पूरा तो नहीं आ रहा, लेकिन शालिनी के आखिरी के सॉरी शुरू के दो कैरेक्टर दिख रहे हैं और उनके सरनेम चौरसिया के सी एच दो कैरेक्टर दिख रहे हैं और पॉलिसी के आखिरी के डिजिट दिख रहे हैं। तो मतलब सही व्यक्ति का ही पैसा भुगतान हो रहा है। तो आप यहाँ पर थोड़ा नाम मिला लेंगे, पॉलिसी के आखिरी के अंक मिला लेंगे चार अंक, और अमाउंट भी आप मिला लेंगे। तो आसपास अमाउंट होना चाहिए, आसपास इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर जैसे लेट फीस लगी हुई है। अब इसके बाद यहाँ पर पे आठ सौ बासठ रुपये का ऑप्शन आ रहा है, आप इसको क्लिक करेंगे और आपके वॉलेट से, सॉरी आठ सौ बासठ में बोल गया, आठ सौ रुपये बासठ पैसे यहाँ पर रहेगा। और यहाँ पर देखिए ये पेमेंट यहाँ पर भुगतान हो चुका है और पेमेंट एक्सेप्ट लिख के आ रहा है, मेन वॉलेट से ये कटा हुआ है। ट्रांजैक्शन आईडी यहाँ पर आ चुकी है, एलपी मतलब LIC का जो प्रीमियम है इन्होंने शॉर्ट में वो नाम यहाँ पर दिया हुआ है। ये डिटेल आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। इसके बाद हम यहाँ पर करते हैं गो होम। मैं यहाँ पर वॉलेट में जाके देखता हूँ देखिए मेरे वॉलेट में जो रुपए थे वो कम हो चुके हैं क्योंकि पैसा हमारा डेबिट यहाँ पर हो चुका है। अब मैं यहाँ पर एक रिपोर्ट जाके जनरेट करता हूँ जो मेरे वॉलेट की रिपोर्ट होगी। सबसे नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो देखिए यहाँ पर आ रहा है LIC report check status of LIC transaction. इस पर आप क्लिक करेंगे तो वो आपका ट्रांजैक्शन यहाँ पर आपको दिख रहा है। अभी यहाँ पर जैसे ये पेंडिंग दिखा रहा है, बिल पेमेंट से जैसे ही ये अपडेट हो जाएगा तो आपको यहाँ पे ये सक्सेस दिखाने लगेगा। आप चाहें तो यहाँ पर कंप्लेंट भी रेस कर सकते हैं। इसके बाद अभी मैं आपको वॉलेट रिपोर्ट यहाँ दिखाता हूँ, अकाउंट स्टेटमेंट। और देखिए मेनली चीज़ आपको यहाँ जो दिखानी थी वो ये था कि ये आठ सौ रुपये हमारे जो थे वो हमने LIC के पेड किए हुए हैं और ये यहाँ पर इसका कमीशन जनरेट हुआ है। ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो के हिसाब से ये जो कमीशन है वो एक रुपये साठ पैसे बना है। तो दोस्तों इस सरल प्रोसेस से आप यहाँ पर LIC की किस्त का भुगतान कर सकते हैं और इसका सीधा फ़ायदा आपको होगा कि आपको अपने अमाउंट को मूव टू बैंक नहीं करना पड़ेगा, बैंक में टीडीएस नहीं लगेगा, आपको बैंक तक नहीं जाना पड़ेगा और उससे बड़ी बात कि आपके पास कस्टमर का बेस बढ़ेगा, आपकी इनकम भी बढ़ेगी। ये पॉलिसी मात्र आठ सौ रुपये की थी तो यहाँ पर एक रुपये साठ पैसे मिला। अब मान लीजिए किसी की पॉलिसी यही आठ हज़ार की प्रीमियम होती तो आपको यहाँ पर सोलह रुपये का कमीशन मिल गया होता। और अगर ऐसे दिन भर में आप सोचिए अगर लाख रुपए की भी पॉलिसी आप जमा कर लेते हैं तो एक अच्छा खासा कमीशन आप यहाँ पर अर्जित कर सकते हैं।